दोस्तों, सिविल केस को तैयार करके पेश करना एक तरह से टेक्निकल काम है, जिसमें अगर हम लापरवाही या भूल करते हैं तो कोर्ट से हमें रिलीफ मिलने की बजाय हमारा केस रिजेक्ट भी हो जाता है। काफ़ी अच्छे वकील भी कई बार केस तैयार करने में गलती कर सकते हैं और ऐसी कोई कानूनी गलती के कारण कोर्ट हमारे केस को Civil Procedure Code के order 7 rule 11 के अंतर्गत रिजेक्ट कर देता है। इसलिए आज हम Civil Procedure Code से order 7 rule 11 को ही समझने की कोशिश करेंगे। मैं हूं advocate naresh_kudal और आप देख रहे हैं vidhan ka gyan। दोस्तों, हमारे चैनल पर लीगल टॉपिक्स पर काफ़ी सारे यूजफुल वीडियोज पोस्ट किए हुए हैं और रेगुलर पोस्ट किए जाते हैं। इसलिए अगर आप चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। अब बिना देरी शुरू करते हैं आज के टॉपिक को। दोस्तों, जब भी कोई सिविल केस तैयार किया जाता है तो plaint यानी कि हमारे दावे में हमें कॉज ऑफ एक्शन बताना बहुत ज़रूरी है। कॉज ऑफ एक्शन का मतलब है वो कारण और आधार जिससे आपको सिविल केस फाइल करना पड़ा है। जैसे मान लीजिए आपकी किसी प्रॉपर्टी पर किसी और ने पोजेशन कर लिया है, तो पहले आप उसे अपना पोजेशन हटाने के लिए कहेंगे और यदि वो ऐसा ना करे तो आप उस व्यक्ति के खिलाफ कोर्ट में केस फाइल करेंगे। तो आपको अपने केस में ये बात लिखनी भी ज़रूरी होगी कि आपने किस तारीख को विरोधी पार्टी को पोजेशन हटाने के लिए कहा और उसने मना कर दिया। अगर ऐसा नहीं लिखा जाता है तो माना जाएगा कि आपने अपने दावे में कॉज ऑफ एक्शन नहीं लिखा है और इस कारण से आपका दावा कोर्ट रिजेक्ट कर सकता है। सिविल केस फाइल करते टाइम दूसरी ज़रूरी चीज़ है कि आपने जो दावा पेश किया है उस दावे का मूल्यांकन करना पड़ता है और वो मूल्यांकन सही होना चाहिए। मान लीजिए आपने जिस प्रॉपर्टी का पोजेशन वापस लेने के लिए दावा पेश किया है उस प्रॉपर्टी की वैल्यू एक लाख रुपए है, तो आपके दावे का वैल्यूएशन भी एक लाख रुपए होगा। अगर आप इससे कम वैल्यूएशन करते हैं तो पहले कोर्ट आपको मौका देगा कि आप दावे का सही मूल्यांकन कर लें, लेकिन कोर्ट के मौका देने के बाद भी सही मूल्यांकन नहीं करते हैं तो कोर्ट उस दावे को रिजेक्ट कर देता है। इसी टाइप से आपने जो दावे का वैल्यूएशन किया है उस वैल्यूएशन पर आपको कोर्ट फीस का पेमेंट भी करना होता है। कोर्ट फीस का पेमेंट करने के बाद ही आपके केस पर सुनवाई की जा सकती है। लेकिन मान लीजिए आपने अपने केस का मूल्यांकन तो सही लिख दिया, लेकिन उस वैल्यूएशन के लिए जितनी कोर्ट फीस का पेमेंट करना चाहिए था आपने वो पेमेंट नहीं किया, तो भी कोर्ट पहले तो आपको मौका देगी कि आप बकाया कोर्ट फीस का पेमेंट कर दें, लेकिन ऐसा ना करने पर आपका केस रिजेक्ट हो जाएगा।
इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि आप जो केस यानी कि दावा फाइल कर रहे हैं उस दावे पर कोई कानूनी रोक नहीं होनी चाहिए। अब कानूनी रोक क्या होती है इस बारे में बात करें तो अलग-अलग लॉ में काफ़ी जगह ऐसे प्रोविज़न दे रखे हैं जिस बारे में कोई केस फाइल नहीं किया जा सकता। जैसे Civil Procedure Code में ही सेक्शन 11 में प्रोविज़न दिया है कि अगर किसी केस को कोर्ट ने पहले ही डिसाइड कर दिया है तो उस केस की पार्टीज उसी कॉज ऑफ एक्शन पर फिर से केस फाइल नहीं कर सकती। स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट के सेक्शन 6 में दावे के लिए प्रोविज़न है कि सेक्शन 6 के अंतर्गत सरकार के खिलाफ दावा फाइल नहीं किया जा सकता। इसी टाइप से लिमिटेशन एक्ट में भी हर टाइप के दावे के लिए एक लिमिटेशन निर्धारित है जिस टाइम पीरियड में आप दावा फाइल कर सकते हैं। मान लीजिए आपने किसी को रुपए उधार दे रखे हैं और आप वसूल करना चाहते हैं तो लिमिटेशन एक्ट में प्रोविजन है कि आप तीन साल के भीतर वसूली का दावा पेश कर सकते हो। अगर आप तीन साल के भीतर वो दावा पेश नहीं करते हैं तो आपका केस लिमिटेशन के कारण बार्ड बाई लॉ हो जाएगा। और भी काफ़ी सारे प्रोविजंस हैं जिनसे सिविल केस पर रोक लगाई गई है, इसको बार्ड बाई लॉ कहा जाता है। तो जो भी civil case barred by law है तो कोर्ट उसको एक्सेप्ट नहीं करता, बल्कि केस रिजेक्ट कर दिया जाता है। इसके बाद सिविल केस के लिए ये भी ज़रूरी है कि आप अपना दावा दो कॉपी में पेश करें। जी हाँ, हर सिविल दावा दो कॉपी में पेश करना ज़रूरी होता है। ऐसा नियम इसलिए है क्योंकि सिविल केस प्राय लंबे चलते हैं और केस की प्रोसीडिंग के दौरान बार-बार दावे को पढ़ना भी पड़ता है, जिससे पॉसिबल है कि दावे की मूल कॉपी डैमेज हो जाए। इसलिए सिविल केस में दावा दो कॉपी में पेश करना होता है। अगर सिविल केस दो कॉपी में फाइल नहीं किया जाए तो भी कोर्ट उस दावे को रिजेक्ट कर देती है और इसी क्रम में केस फाइल करने वाली पार्टी को दावे की उतनी कॉपी पेश करनी होती है जितने विरोधी पक्षकार हैं। मान लीजिए कि किसी केस में पांच प्रतिवादी हैं तो दावे की पांच एक्स्ट्रा कॉपी भी पेश करनी पड़ती है। अगर इस नियम का पालन मौका देने के बावजूद भी नहीं किया जाए तो कोर्ट केस रिजेक्ट कर देती है। शॉर्ट में एक बार दोबारा देखें तो सिविल कोर्ट केस को बिना सुनवाई के रिजेक्ट कर सकती है अगर सबसे पहला कि दावे में कॉज ऑफ एक्शन ना लिखा हो, दूसरा अगर दावे का सही मूल्यांकन ना किया हो और कोर्ट के मौका देने के बावजूद भी मूल्यांकन को सही ना किया जाए, तीसरा यदि दावे का मूल्यांकन तो सही कर लिया गया है लेकिन उस मूल्यांकन पर कोर्ट फीस पूरी जमा नहीं करवाई, जैसा कि जूही चावला वाले 5G के केस में हुआ था, तो भी कोर्ट केस को रिजेक्ट करेगा।
कोई केस अगर बार्ड बाई लॉ है या दावा दो कॉपी में फाइल नहीं किया गया तो भी उसे रिजेक्ट कर दिया जाता है, और जितनी विरोधी पार्टीज हैं दावे की उतनी कॉपी पेश नहीं करने पर भी कोर्ट केस को रिजेक्ट कर देगा। तो दोस्तों, इन सारी चीज़ों का ध्यान रखे बिना अगर दावा पेश किया जाता है तो कोर्ट केस की सुनवाई भी नहीं करता और बिना सुनवाई ही उसे रिजेक्ट कर देता है। इसलिए ये सारी चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं सिविल केस के लिए। उम्मीद है आपको order 7 rule 11 cpc के प्रोविजन समझ में आ गए होंगे। आपके और भी कोई लीगल क्वेश्चंस हों या आप अपने किसी लीगल मैटर पर मुझसे राय लेने के लिए बात करना चाहते हैं तो आप स्क्रीन पर दिखाई दे रहे नंबरों पर WhatsApp करके मुझसे बात करने के लिए कॉल बुक भी करवा सकते हैं। ऐसी ही यूज़फुल जानकारियों के अपडेट्स के लिए आप हमें Facebook और Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिनके लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए जा रहे हैं। ऐसी ही जानकारियों के साथ मिलते हैं अगले video में।